जय जीवदानी। Beauty with Astrology के फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक आवश्यक चर्चा लेकर हाजिर हूं। केतु विशाखा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं कल शाम छः बज के ग्यारह मिनट आठ फरवरी 2022 को, और विशाखा नक्षत्र में जो हैं केतु रहेंगे 18 अक्टूबर 2022 तक। अब देखने वाली बात यह है कि केतु जो मंगल का सब बिहेव करते हैं और गुरु जिनके मित्र होते हैं वो गुरु के नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं। अभी तक केतु जितना साथ नहीं दे रहे थे सबको, वो अब साथ कैसे देंगे, इसकी चर्चा आरंभ करने से पहले मैं आप सबसे निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉपअप होकर ऊपर बेल बटन आएगा और उससे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। मैं जो राशिफल बताती हूं, जो राहु केतु शनि गुरु के विषय में रहेगा, वो राशि और लग्न दोनों के अनुसार रहेगा। और जिन लोगों को कंसल्टेंसी चाहिए उन लोगों के लिए मैं WhatsApp नंबर दे रही हूँ। अब सोलवा नक्षत्र है विशाखा, जिसके स्वामी होते हैं गुरु। पहले तीन चरण उसके तुला राशि में आते हैं और अंतिम चरण उसका वृश्चिक राशि में आता है। तो केतु भी अंतिम चरण की वृश्चिक राशि में प्रवेश कर चुके हैं विशाखा नक्षत्र में। विशाखा नक्षत्र का जो चिन्ह होता है वो प्रवेश द्वार या तोरण जैसा माना गया है। अब इसकी राशियां कौन सी हैं विशाखा नक्षत्र की? एक तो है तुला, जिसमें इनके तीन चरण आएंगे, और एक है वृश्चिक राशि, एक राशि शुक्र की और एक राशि मंगल की। इसके देवता होते हैं अग्निदेव और इंद्र, और वर्ण होता है इसका ब्राह्मण। अब विशाखा नक्षत्र में काफ़ी नेता लोग होते हैं, पंडित लोग होते हैं, अच्छे धर्म कार्य करने वाले ईमानदार लोग पाए जाते हैं, जुनूनी काम के प्रति, अपने काम के प्रति ऐसा काम करने वाले जो बहुत ही ज़्यादा अपने आप में सेंसिटिव होकर और काम को बहुत ही इम्पोर्टेंस देकर करने वाले होते हैं, धर्म भीरु होते हैं, अपने अर्थव्यवस्था का ध्यान रखते हैं, अपने परिवार का ध्यान रखते हैं, धर्म व्यवस्था का ध्यान रखते हैं, और साथ साथ डुअल पर्सनालिटी होते हैं। एट द सेम टाइम ये ईर्ष्यालु भी होते हैं और at the same time Vishakha नक्षत्र वाले लोग जो होते हैं ये फाइनेंस का भी बहुत ध्यान रखते हैं। तो अब जो है केतु जो मंगल का सा बिहेव करते हैं, और केतु जो धार्मिक एक तरह से हमने सात्विक ग्रह भी माना जाता है केतु को, हालांकि राहु का धड़ है केतु और राक्षस तत्व होने के बावजूद केतु विशाखा नक्षत्र में आके बहुत अच्छा फल देने वाले हैं। तो जो नेगेटिविटी अब तक हम केतु की पा रहे थे पिछले दिनों, उनमें से काफ़ी नेगेटिविटी, मतलब एक तरह से देखा जाए तो जो वृश्चिक राशि में केतु चल रहे थे, तो वृश्चिक राशि में अग्नि तत्व की राशि में चलने के कारण अपने में बहुत ज़्यादा अपने आप में एग्रेसिव हो गए थे केतु, और इस वजह से कई लोगों को जिनके लिए मंगल और केतु कारक नहीं थे उन लोगों को काफ़ी परेशानी हुई होगी। तो अब जाकर ये केतु जो हैं ये शांत हो रहे हैं और धर्म भीरु हो रहे हैं, अपने आप में और ज़्यादा सात्विक हो रहे हैं। अब जाकर थोड़ी अर्थव्यवस्था के विषय में भी सोचेंगे। चलिए अब हम बात करेंगे केतु के विशाखा नक्षत्र में प्रवेश करने की कहानी। याद रहे, कोई भी ग्रह जो होता है वो फल वैसा ही देता है जिस नक्षत्र में बैठा होता है। प्रोवाइडेडली वो नक्षत्र आपको सूट करता है, प्रोवाइडेडली वो ग्रह आपका कारक है, प्रोवाइडेडली वो किस भाव में बैठा है, केतु किसके साथ बैठा है, गोचर में जन्म का केतु किसके साथ बैठा है, केतु की दशा तो नहीं चल रही आपकी, गुरु का क्या हाल है इन दिनों क्योंकि ये विशाखा नक्षत्र है, शुक्र का क्या हाल है इन दिनों ये भी देखा जाता है कि शुक्र तो बार बार बदलते हैं। साथ साथ मंगल का क्या हाल है क्योंकि वृश्चिक राशि में केतु चल रहे हैं। इन सब चीज़ों पर ध्यान देते हुए केतु का एकदम करेक्ट प्रेडिक्शन होगा। लेकिन यहाँ पर जो मैं आपको राशिफल लग्न फल बता रही हूँ, एक वाइड एंड वेग एस्पेक्ट बताती हूँ। मेष राशि, मेष राशि के लिए ketu का विशाखा नक्षत्र में प्रवेश करना आपकी पेट से संबंधित समस्याएं, आपके जो खर्चे होंगे कामकाज में, उसमें आपको कमी आ रही है। अब आपको थोड़ा सा रिलैक्सेशन महसूस होगी, आपके कुछ काम बनना शुरू हो जाएंगे, व्यवसाय से रिलेटेड ऑफर्स आना शुरू हो जाएंगे, आपके कुछ ऐसे काम जिसमें आपकी विदेश रिलेटेड काम थे वो बनना शुरू हो जाएंगे। लेकिन जब तक अभी केतु अष्टम में बैठे हुए हैं, फिर भी मैं आपको एक बात कहूँगी कि आप अपनी तबीयत का पूर्ण रूप से ध्यान रखें और बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट वगैरह करने की कोशिश ना करें। जिनके प्रेम संबंध खराब हो गए थे, आधे अधूरे, उन लोगों को भी काफ़ी राहत महसूस होगी इस विषय में। वृषभ राशि, वृषभ राशि के लिए केतु का गुरु के नक्षत्र में आना, विशाखा नक्षत्र में आना आपके लिए बहुत सा उचित नहीं रहेगा। आपके विरोधी ग्रह हैं गुरु, केतु हालांकि आपको सम होते हैं और केतु आपको नुकसान नहीं पहुंचाते। वृषभ राशि वृषभ लग्न वालों को तो थोड़ी पेट से संबंधित आपके गर्दन, गुदा, नीचे के पैर, नितंब यानी कि हिप्स वगैरह से रिलेटेड कोई समस्याएं हैं तो उनको संभालिएगा। आपके जो पार्टनर हैं, व्यावसायिक पार्टनर, अब आपका खूब सपोर्ट करेंगे। वैवाहिक जीवन में भी आपको सुख शांति मिलेगी। मिथुन राशि, मिथुन राशि के लिए अब गुरु के नक्षत्र में आकर केतु आपका काम बढ़ा देंगे। आपकी चर्चा होगी, आपकी इज्जत बढ़ेगी लोगों में और आपके विरोधी कम होंगे। आपका व्यवसायिक पार्टनर आपके साथ अच्छा बिहेव करेगा। वैवाहिक जीवन से भी आपको जो अकेलापन छा गया था तो अब नहीं रहेगा, आपका साथी आपके साथ वापस हो जाएगा। पिता से भी सहयोग होगा। कर्क राशि, आपके लिए केतु का इस नक्षत्र में आना शुभ रहेगा और आपके भाग्योदयकारी संदेश आएंगे, लोन्स वगैरह खुलेंगे। आपके कुछ ऐसे काम जिसमें आपके बड़े भाई बहन या बच्चे साथ देने वाले थे वो भी होगा और आपके भाग्यवर्धक संदेश आते दिखाई देते हैं मुझे। साथ साथ आपके लोन्स देने लेने वाले काम भी बनते नजर आते हैं। बच्चों में भी जो मानसिक बेचैनी थी और जो अकेलापन आपके दिमाग पे छा गया था, अब आप काम करने की सोच के घर से बाहर निकलेंगे। सिंह राशि, आपके लिए केतु का विशाखा नक्षत्र में आना शुभ रहेगा। आपके लिए केतु तो बहुत कारक नहीं, लेकिन विशाखा नक्षत्र कारक है। माइंड फ्रेश होगा आपका। जो घर की समस्याओं से आप बहुत परेशान थे और आपकी तबीयत को लेकर अगर आप बहुत परेशान थे तो थोड़ा बहुत आंशिक रूप से आपको आराम मिल जाएगा। आप अब अध्ययन, पढ़ाई, सात्विकता के प्रति बढ़ेंगे, पूजा पाठ में। बच्चे भी इसी प्रकार आपको सुख शांति दे सकते हैं। कन्या राशि, कन्या राशि के लिए अब केतु की ये स्थिति आपको घर परिवार में सुख दिलवाएगी, विवाहित जीवन और माता से सुख दिलवाएगी। आपके छोटे भाई बहन आपका साथ देंगे। कुछ सात्विकता से जुड़े हुए काम थे वो हो जाएंगे। आपकी पब्लिक इमेज अच्छी होगी। आपके व्यवसायिक पार्टनर से भी आपको शुद्ध स्वरूप में सात्विकता से मदद मिलेगी। तुला राशि, तुला राशि के लिए आपके लिए केतु का ये नक्षत्र परिवर्तन जो है, इससे आपको यात्राओं में जो बेचैनियां होती थीं, आपके कुछ ऐसे काम थे जो लोन से लेने देने वाले पैसे नहीं आ रहे थे, वो आएंगे। परिवार से सपोर्ट मिलेगा। जो बहुत अलग थलग हो गए थे, आप परिवार से अकेले पड़ गए थे, तो अब थोड़े लोग आपकी तरफ आएंगे, आकृष्ट होंगे। छोटे भाई बहन आपका साथ देंगे। मामा पक्ष से आपको सपोर्ट मिलेगा और कुछ आपकी तबीयत भी पहले से ज़्यादा सुधरेगी। वृश्चिक राशि, आपके लिए केतु का ये नक्षत्र परिवर्तन शुभ है। आपके धन आगमन की सूचना, माइंड फ्रेश होने की सूचना। कलुषित हो गया था माइंड तो अब जाके अकेला हो गया था माइंड तो अब आपको साथी मिलेंगे। आपके बच्चे भी खिल जाएंगे, उनकी समस्याएं खत्म होंगी। आपकी कुछ ऐसी समस्याएं जिसमें आप चाहते थे अध्ययन पढ़ाई बढ़े, आपकी कोई धर्म से रिलेटेड काम बढ़े, मित्रताएं बढ़े, तो अच्छे मित्र आपकी तरफ हाथ बढ़ाएंगे और परिवार से भी फुल सपोर्ट मिलेगा। धनु राशि, आप ही के लग्न के स्वामी के नक्षत्र में जा रहे हैं केतु, आपके जो बेचैनियाँ प्रेम संबंध में हो गई थी वो ख़त्म होंगी। विदेश रिलेटेड काम खुलेंगे। आप जो बिल्कुल भी खर्च नहीं कर रहे थे डर के मारे, अब आप खर्च भी करेंगे खुल के, आपको डर नहीं लगेगा। माता की भी तबीयत पहले से सुधरेगी, घर में सुख सुविधा होगी, वाहन खरीद सकते हैं आप, और घर के हेल्पर से जो बेचैनी थी वो भी खत्म होगी। मकर राशि, मकर राशि के लिए अब देखिए कि केतु के वृश्चिक राशि में जाने से आपके कुछ ऐसे काम जो विदेश रिलेटेड या यात्राओं में विशेष रूप से, या विदेश यात्रा हो या विद इन इंडिया यात्रा हो, उसमें अटक गए थे, वीज़ा नहीं लग रहा था, पेंडेमिक के कारण जाने नहीं मिल रहा था, तो अब जाने मिलेगा। आपके कुछ ऐसे काम जो प्रेम संबंधों के कारण अटक गए थे तो उसमें भी राहत मिलेगी। आपके कुछ भाई बहनों के साथ आपके खटपट थी तो वो भी खत्म होगी। और अब सात्विकता से पैसा आएगा। आप पैसों के लिए बहुत चिंतित थे, खर्चों के लिए बहुत चिंतित थे, तो अब आपके खर्च भी आराम से होने लगेंगे। कुंभ राशि, कुछ ऐसे काम आपके जिसमें आपको धन लाभ होना था, अब आप फ़ोन उठाइए, अपना पैसा मांगने की प्यार से कोशिश कीजिए। अग्रेसिवनेस आपकी खत्म हुई, आप प्यार से अपना काम बना सकते हैं। आपके कुछ ऐसे काम जिसमें धन आना बाकी है, तो ये धन आगमन का और धन संचित करने का बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। आपके परिवार से भी सपोर्ट मिलेगा। और जो बहुत अकेलापन हो गया था कार्यस्थल पे, लग रहा था कि मैं अकेला जूझ रहा हूँ या जूझ रही हूँ, तो अब आपके पिता आपके साथ हैं। मीन राशि, मीन राशि के लिए भी काफ़ी कुछ बदलेगा, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी के नक्षत्र में जा रहे हैं केतु, विशाखा नक्षत्र में। कोई भाग्यवर्धक संदेश से कामकाज के लिए आपके लिए आएंगे। आपके जो बहुत ज़्यादा मन उदास था कि आप कामकाज में बिल्कुल अकेले पड़ गए हैं, बिल्कुल बहुत सारा ऑफर है लेकिन वर्कआउट नहीं कर पा रहे हैं, तो अब आप कर पाएंगे। आपकी आकर्षण और आपका जो बुद्धिमानी है वो आपके काम देगा। बड़े भाई बहनों से भी फायदा होगा और साथ साथ आपके कुछ ऐसे काम बन जाएंगे जो धार्मिक काम आपके, अगर आप कोई ऐसा व्यवसाय करते हैं जो धार्मिकता से जुड़ा हुआ हो, वो बनेंगे। मैं kaamini khanna ketu ka nakshtra parivartan, ketu के विशाखा नक्षत्र में जाने की कहानी बता रही थी आपको। सबके लिए अच्छी स्थिति है। केतु अपने आप में एक अच्छे नक्षत्र में जा रहा है जो कि उसका मित्र है, जिसका उसका स्वामी उसका मित्र है। अब देखना यह है कि आपके लिए कितना कारक है केतु। तो यहाँ जहाँ तक हो सके सभी राशि और लग्न वालों के लिए शुभ ही है। तो बधाइयाँ जी बधाइयाँ। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।